विधानसभा अध्यक्ष को पत्र लिखा है। विधानसभा अध्यक्ष नरेंद्र सिंह तोमर को लिखे पत्र में उन्होंने मांग की है कि जब दल बदल करने वाले विधायक पार्टी छोड़ चुके हैं तो विधायक निधि का उपयोग क्यों कर रहे हैं। उनकी माने तो उपचुनाव जीतने के बाद वो विधायक निधि का उपयोग करें।
जिन विधायकों ने सार्वजनिक रूप से अगर जो है स्वीकार कर लिया है, दूसरी पार्टी में चली गई है और इस्तीफा नहीं दे रही है, तो कम से कम जो है सुचिता और नैतिकता को की रक्षा करने के लिए विधानसभा अध्यक्ष महोदय को इतने तो आदेश करना चाहिए कि उनकी विधायक निधि के उपयोग पर जिस तारीख से उन्होंने पार्टी छोड़ी है उस तारीख से उस पर प्रतिबंध लगा दिया जाए।
जो भी नियम है, नियमों का पालन विधानसभा अध्यक्ष कराएंगे और विधायक खुद समझते हैं कि क्या नियम होते हैं और क्या नियमों का पालन होता है। अब रामनिवास रावत जी तो वर्तमान में मंत्री हैं, तो विधायक निधि का कहाँ इस्तेमाल करना, किस तारीख तक करना, इस्तीफे के पहले तक, जो भी नियम होंगे उसका पालन होगा, सुनिश्चित होगा। उसमें कांग्रेस को चिंता करने की आवश्यकता नहीं है।
कांग्रेस पर बरसे शिवराज सिंह चौहान। कांग्रेस के डीएनए में ही किसान विरोध है। कांग्रेस को हमेशा शकुनी और चौसर का चक्रव्यूह क्यों याद आता है? कांग्रेस का चरित्र शकुनी, चौसर और चक्रव्यूह वाला है। कांग्रेस को याद भी आया तो कपट का प्रतीक, ये शिवराज सिंह चौहान ने कहा है। अब जिसकी जैसी भावना वो वही बोलेगा। हम कृष्ण को मानने वाले लोग हैं, हम किसी को छेड़ते नहीं हैं, लेकिन कोई छेड़े तो छोड़ते भी नहीं हैं। सुनिए।
उपसभापति जी, हम किसी को छेड़ते नहीं है, लेकिन अगर कोई छोड़ दे, छेड़ दे तो फिर छोड़ते भी नहीं। और इसलिए मैं वहीं से आरंभ करना चाहता हूं। बेहतर होता वो आज यहां उपस्थित होते। माननीय उपसभापति जी, उनको याद भी आए तो शकुनी याद आए। शकुनी, चौपड़, चक्रव्यूह, और इन सारे शब्दों का संबंध है अधर्म से। जाकी रही भावना जैसी, प्रभु मूरत देखी तिन तैसी। शकुनी मतलब छल, धोखे और कपट के प्रतीक थे। चौपड़ में तो धोखे से ही हराया गया था।
और चक्रव्यूह मतलब फेरवार नहीं, घेर के मारना। अब कांग्रेस को क्यों चक्रव्यूह, सकनी, चौपड़ ये याद आते हैं? माननीय उपसभापति जी, जब महाभारत काल में हम जाते हैं तो हमें तो भगवान श्री कृष्ण याद आते हैं। यदा यदा ही धर्मस्य ग्लानिर्भवति भारत अभ्युत्थानम धर्मस्य तदात्मानं सृजाम्यहम् परित्राणाय साधूनां विनाशाय च दुष्कृताम धर्म संस्थापनार्थाय संभवामि युगे युगे। हमको तो कन्हैया याद आते हैं। जब जब धर्म की हानि होगी, अधर्म बढ़ेगा, पाप बढ़ेगा, अत्याचार अनाचार बढ़ेगा, तब तब धर्म की रक्षा और अधर्म के नाश के लिए मैं बार बार आऊंगा, ये भगवान श्री कृष्ण ने कहा था। लेकिन अनीति और अधर्म किसने किया? ठगी किसने की? माननीय उपसभापति जी, कांग्रेस के डीएनए में ही किसान विरोध है, मैं ये कहना चाहता हूं।
एमपी में।
मध्य प्रदेश में अब रक्षाबंधन के पर्व पर गैर हिंदू महिलाओं को दिए जाने वाले 250 रुपए को लेकर आपत्ति दर्ज की गई है। बीजेपी के वरिष्ठ नेता पूर्व सांसद रघुनंदन शर्मा ने आपत्ति जताते हुए कहा कि जो इस त्योहार को मनाते हैं उन्हें ही पैसा मिलना चाहिए। उनकी माने तो जो इस त्योहार का विरोध करते हैं ऐसे लोगों को राशि देने का अर्थ है कि हम गलत दे रहे हैं। उन्होंने आगे कहा कि सीएम डॉक्टर मोहन यादव बड़े उदार व्यक्ति हैं, वो बहनों के प्रति सकारात्मक सोच रखते हैं, लेकिन योजना की समीक्षा होनी चाहिए।
रक्षाबंधन त्योहार में विश्वास करते हैं, जो रक्षाबंधन त्योहार मनाते हैं, जो इस हिंदू त्योहार को स्वीकार करते हैं, राशि का लाभ उनको ही मिलना चाहिए। जो इस त्योहार को स्वीकार ही नहीं करते, जो इस त्योहार को मानते नहीं, जो ये त्योहार का उपयोग अपने भाईचारे में करते नहीं हैं, अपने रिश्तों में इसका उपयोग नहीं करते हैं, उनके लिए इस बढ़ी हुई राशि का कोई औचित्य नहीं है। इसलिए सरकार को मेरा आग्रह है, सुझाव है कि ये विचार करना चाहिए।
तो रघुनंदन शर्मा को आपने सुना, वैसे वो भी बड़े समझदार माने जाते हैं, पर पता नहीं क्यों ये बयान उनकी तरफ से आया है। रक्षाबंधन के 250 रुपए देने पर आपत्ति दर्ज कराई है उन्होंने। बहुत सोच समझकर बोलने वाले नेता हैं, पर कभी कभी बयान ऐसे निकल जाते हैं। ये भी बड़े समझ से परे हैं। खैर, तो रघुनंदन शर्मा को आपने सुना, योजना की समीक्षा वो चाहते हैं।
और सहयोगी शैलेंद्र इस वक्त हमारे साथ जुड़े हुए हैं, शैलेंद्र के पास हम आपको लिए चलेंगे। शैलेंद्र, बयान दिया रघुनंदन शर्मा ने, वैसे तो हमने देखा है बड़े सोच समझकर ही वो बयान देते हैं, कभी कभी सरकार को रास्ता दिखाने वाले बयान देते हैं, अब ये इस तरह का बयान आया है। शैलेंद्र, क्या मायने?
देखिए, बिल्कुल आपने ठीक कहा कि वो अक्सर अपनी सरकार को ही घेरने का काम करते हैं और कई बार वो इस तरह की बातें अपने बयानों में कह जाते हैं जिससे सरकार थोड़ी सी अनकंफर्ट भी हो जाती है, सरकार में बैठे जो नेता हैं वो अनकंफर्ट हो जाते हैं। हालांकि ये बयान जो आया है इससे भी बीजेपी का कोई भी नेता इत्तेफाक नहीं रख रहा है। कुछ बीजेपी के नेताओं से हमारी जो बात हुई है वो साफ तौर पर यह कह रहे हैं कि मध्य प्रदेश की सरकार हो या केंद्र की सरकार हो, जब भी कोई योजना बनाती है तो वह जाति और धर्म को देखकर नहीं बनाई जाती है, बल्कि वो योजना सर्वस्पर्शी होती है और सर्व समाज के लिए होती है, क्योंकि बीजेपी का तो नारा ही है सबका साथ सबका विकास।
ठीक शैलेंद्र, मैं आपको रोकना चाह रहा हूं, मैं आपको रोकना चाह रहा हूं, आप भी लगातार बने रहिएगा।
ऐसे में जो रघुनंदन शर्मा हैं,
अभिनव बरौलिया साहब इस वक्त हमारे साथ जुड़े हुए हैं, अभिनव जी का एक रिएक्शन हम चाहेंगे। अभिनव जी, रघुनंदन शर्मा का बयान, वो कह रहे हैं कि जो 250 रुपए दिए जाने रक्षाबंधन के, वो ऐसे लोगों को दिए जाने का विरोध कर रहे हैं जो इस त्योहार को नहीं मनाते। जी, आपका रिएक्शन प्लीज।
देखिए, मुझे ऐसा प्रतीत होता है, ललित जी बोल रहे हैं ना?
जी जी जी
ललित जी, मुझे ऐसा प्रतीत हो रहा है कि भारतीय जनता पार्टी की जो सोच है वो बहुत विकृत है, बहुत छोटी सोच के लोग हैं।
जी
हमेशा इनकी पार्टी के अंदर भी रघुनंदन शर्मा जी का विवाद चल ही रहा है, वो सबको नसीहत देते हैं, फिर वो बाहर भी देते हैं। एक मतलब इन लोग की सोच जो होती है कभी एक जैसी नहीं रहती, हमेशा बदलते रहते हैं इनके विचार।
जी।
ये सभी को साथ लेने की बात करते हैं कि सबका साथ सबका विकास, हम ऐसा करेंगे, ये कहीं पर भी नजर नहीं आता। किसी का विकास नहीं चाहते हैं, ये खुद का विकास चाहते हैं, खुद के जो A1 A2 हैं उनका विकास चाहते हैं। इसके अलावा इनके अंदर कोई सोच नहीं है। जनता कैसी भी परेशान रहे, कुछ भी होता रहे जनता के साथ, उससे कोई फर्क नहीं पड़ता। ये घोषणाएं करके कि महीने एक मतलब सावन के महीने में 250 रुपए बढ़ा देंगे या सिलेंडर हम इसी महीने देंगे, घोषणाएं करते हैं। पिछले साल भी हमने इसी समय फोनो करा था जब इन्होंने इसमें 250 रुपए बढ़ाए थे और सिलेंडर भी उस समय 450 का किया था। लेकिन प्रॉपर कोई घोषणा नहीं करते हैं कि हाँ आपको प्रॉपर ये 500 रुपए का सिलेंडर मिलेगा, हर वर्ग को मिलेगा, सबको मिलेगा।
ठीक।
ये सोच नहीं है, सिर्फ घुमाते रहना।
हालांकि उसमें भी जिस सिलेंडर की तरफ आप इशारा कर रहे हैं उसमें भी बाद में टीएनसी अप्लाई हो गया है। खैर, मैं अभिनव जी आपके पास आऊंगा।
हाँ बिल्कुल।
और शैलेंद्र, ये बात सही है कि बीजेपी के लिए वाकई असहज स्थिति है और शायद यही वजह है शैलेंद्र की कोई जवाब बीजेपी की तरफ से आ नहीं रहा है। शैलेंद्र?
बिल्कुल बिल्कुल ललित, आपने ठीक कहा कि देखिए जिस तरीके से जो बयान दिया है कि देखिए भले ही उन्होंने किसी धर्म विशेष का नाम नहीं लिया, लेकिन सीधे तौर पर उन्होंने कहा है कि जो लोग हिंदू देवी देवताओं को के त्योहार नहीं मनाते हैं और जो रक्षाबंधन पर भरोसा नहीं करते हैं तो ऐसे लोगों को ये पैसा क्यों दिया जाना चाहिए।
ठीक, हाँ ठीक।
सीधे तौर पर उनका जो मंतव्य है वो सीधे तौर पर मुस्लिम आबादी को लेकर है।
ये वो बात मैंने शुरुआत में ही कहा कि हम भी बहुत समझदार समझते थे रघुनंदन जी को। खैर।